हेलो दोस्तों, अब आ गए हैं नाइन्थ क्लास के हम सेकंड चैप्टर में। फर्स्ट अपना कंप्लीट हो चुका है और फर्स्ट चैप्टर में हमने पढ़ा कि मैटर क्या है। चैप्टर का नाम ही था मैटर इन आवर सराउंडिंग्स, और उसके बारे में और बहुत सारी बातें हमने पढ़ी। अब जो सेकंड चैप्टर अपना है वो है is matter around us pure. तो ये जो मैटर है जो बार बार आप बचपन से पढ़ रहे हैं कि anything which has mass and volume and the presence of which can be felt by any one of our senses, ये जो मैटर है, पदार्थ है, ये जो अपने चारों तरफ जितना भी मैटर हम देखते हैं ये प्योर है या नहीं है। पहली बात तो ये है, आप क्लियर कर लीजिए, साइंस स्टूडेंट के लिए प्योर का मतलब अलग है और एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग के लिए अलग है। साइंस में प्योर का मतलब है कि जो चीज़ आप ले रहे हैं, जो सब्सटेंस आपके पास है, उसमें उसके अलावा दूसरी कोई चीज़ उसके अंदर मिक्स नहीं होनी चाहिए, चाहे वो उससे अच्छी हो या बुरी हो, महंगी हो या सस्ती हो, लेकिन दूसरी मिक्स ना हो तो वो प्योर है। Pure means only one kind of particles या एलिमेंट्स आर प्रेजेंट। तो देखो, हमारे चारों तरफ जो मैटर है ना, पहली बात तो ये है कि सभी मैटर प्योर नहीं हो सकते। ऑल होते भी हैं लेकिन all matter are not pure. पहली बात तो ये याद रखें, यानी कि दो तरह के मैटर मिलेंगे आपको, या तो प्योर सब्सटेंसेस या फिर आपको क्या मिलेंगे, मिक्सचर्स। अब प्योर सब्सटेंसेस क्या है कि इसमें केवल वन काइंड ऑफ पार्टिकल्स, एक तरह के पार्टिकल्स इसमें पाए जाएंगे। क्या ये ज़रूरी है कि इसमें एक ही तरह के हों? नहीं, एक से ज़्यादा तरह के भी हो सकते हैं, लेकिन अगर ऐसा होगा तो वो क्या होंगे, वो फिक्स्ड रेशो में या फिक्स्ड वेट में कंबाइंड मिलेंगे। जैसे कॉमन साल्ट है, कॉमन साल्ट क्या है, NaCl, ये है एक प्योर सब्सटेंस। इसी तरह मैग्नीशियम ऑक्साइड, ये प्योर सब्सटेंस है। मीन्स ये है कि एक मैग्नीशियम का एटम है, एक ऑक्सीजन है। मास की टर्म्स में देखेंगे तो ये 24 होता है, ये 16 है जैसे। तो 20 parts by weight of magnesium is combining with 16 parts of oxygen. तो ये फिक्स्ड है, तो फिक्स्ड प्रोपोर्शन है, तो उसको भी हम क्या कह सकते हैं, प्योर सब्सटेंस कह सकते हैं। लेकिन जनरली क्या होता है कि एक ही टाइप के पार्टिकल्स ही होते हैं प्योर सब्सटेंसेस में। मिक्सचर्स जो हैं इसमें क्या होगा, दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंसेस, सब्सटेंसेस मीन्स या तो वो एलिमेंट्स होंगे या फिर वो कंपाउंड्स होंगे या दोनों भी हो सकते हैं। तो जब वो किसी भी रेशो में मिल जाएं, एक फिक्स रेशो ना हो, डेफिनेट रेशो ना हो, तो उसको हम बोलते हैं मिक्सचर। और ये दो टाइप के होते हैं, होमोजीनियस और हिट्रोजीनियस। जहां तक बात प्योर सब्सटेंसेस की है तो प्योर सब्सटेंसेस अपने पास जो है ये फिर दो टाइप के हैं।
एक तो होते हैं एलिमेंट और दूसरे होते हैं कंपाउंड। एक एलिमेंट है, एक कंपाउंड। एलिमेंट मींस जिसमें सेम टाइप के सब्सटेंस हों या एटम्स हों। जैसे आपको कहा जाए आयरन, जैसे कहा जाए आपको ऑक्सीजन, तो सारे ऑक्सीजन ऑक्सीजन हैं तो वो एलिमेंट है, सेम टाइप के होंगे। इसी तरह या आयरन की बात करें तो आयरन आयरन है, तो इसमें सेम काइंड ऑफ एटम्स हैं, वो क्या है, एलिमेंट है। Compound means combination of elements, लेकिन ये कॉम्बिनेशन होगा फिक्स्ड रेशो में। जैसे एच टू ओ जो वाटर है ये कंपाउंड है, लेकिन ये फिक्स है कि जहां वाटर है उसका फॉर्मूला एच टू ओ है। अगर यहां पर आपने एच थ्री ओ कर दिया तो ये वाटर नहीं है, एच टू ओ सिक्स कर दिया तो ये वाटर नहीं है, वाटर क्या है, एच टू ओ। तो ये फिक्स्ड रेशियो है कि जब दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन के साथ कंबाइन कर रही हैं तब वाटर बनता है, तो इसको कंपाउंड बोलते हैं जब फिक्स्ड रेशियो में कंबाइन होता है। एलिमेंट फिर से चार टाइप का है, मेटल्स, दूसरे हैं नॉन मेटल्स, तीसरे हैं मेटलॉइड्स और चौथे हैं नोबल गैसेस। अब टेंथ क्लास में पूरा चैप्टर आएगा मेटल्स एंड नॉन मेटल्स। यहां पर तो केवल हमने डेफिनेशन ही समझनी है मेटल्स क्या होते हैं। तो मेटल्स वो होते हैं जो इलेक्ट्रॉन खोकर पॉजिटिव आयन बना लेते हैं। जैसे सोडियम है तो वो इलेक्ट्रॉन खोकर एन ए पॉजिटिव बना लेगा, ये कैटायन है। मैग्नीशियम है, दो इलेक्ट्रॉन खोकर एम जी टू पॉजिटिव बना लेगा। ये जो पॉजिटिव चार्ज आ जाता है ना, ऐसे स्पीसीज को कैटायन कहा जाता है और नेगेटिव वालों को एनायन कहा जाता है। जैसे सी एल नेगेटिव, ये एनायन है। तो जो इलेक्ट्रॉन खोकर, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज है, इलेक्ट्रॉन जब खोया जाएगा तो नेगेटिव तो गया, तो फालतू कौन बचा, ज्यादा कौन बचा, यानी कि प्रोटॉन, यानी कि पॉजिटिव। तो जितने इलेक्ट्रॉन जो एटम लूज करता है ना, उसके ऊपर उतना ही पॉजिटिव आ जाता है। सोडियम ने एक नेगेटिव, एक इलेक्ट्रॉन खोया तो एक नेगेटिव चला गया, इट मीन्स एक पॉजिटिव ज्यादा बच गया, तो एक पॉजिटिव इसके सिर पे रख दिया हमने। मैग्नीशियम ने दो इलेक्ट्रॉन खोए, दो पॉजिटिव इसके सिर पे आएगा, मीन्स यहां पे आ गया। तो इस तरह जो पॉजिटिव आयंस बनते हैं इनको कैटायन कहा जाता है। तो मेटल्स की डेफिनेशन क्या है फिर सुनिए, जो इलेक्ट्रॉन खोकर पॉजिटिव आयंस बनाते हैं, means which form cations by losing electrons, वो मेटल्स होते हैं। और इनमें बहुत सारी बातें हैं, जैसे मेटल्स हार्ड होते हैं, जैसे मेटल्स ज़्यादातर सॉलिड होते हैं। कितने मेटल्स हैं? लगभग 93 एलिमेंट्स जो पीरियोडिक टेबल में हैं वो मेटल्स हैं। और क्या होते हैं? ये मेलिएबल होते हैं, मींस इनको पीट पीट कर थिन शीट्स बनाई जा सकती हैं। और क्या होते हैं? ये डक्टाइल होते हैं, मींस इनको खींचकर इनकी लंबी लंबी तारें आप बना सकते हैं। तो मेलिएबिलिटी है, डक्टिलिटी है, ये प्रॉपर्टीज इनमें होते हैं। और क्या है? ये हीट के और इलेक्ट्रिसिटी के अच्छे कंडक्टर्स होते हैं, मींस हीट या इलेक्ट्रिसिटी इनमें अच्छी तरीके से चलती है। यही कारण है कि कॉपर की वायर्स होती हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी इनमें से चल सकती है। या फिर आपके घर में कोई भी आयरन रोड है, आप उसको कहीं भी गर्म चीज़ के ऊपर रख दें, चूल्हे के ऊपर रख दें, तो कुछ समय बाद वो सारी गर्म हो जाती है, क्योंकि हीट उसमें से क्या हो रही है, कंडक्ट हो रही है, ट्रांसफर हो रही है एक सिरे से दूसरे सिरे की तरफ। इसके अलावा यानी कि अच्छे कंडक्टर्स हैं, तो क्या क्या पढ़ा हमने? हार्ड हैं, good conductors of heat and electricity हैं, मेलिएबल हैं, डक्टाइल हैं, इसके अलावा सोनोरस हैं, मीन्स जब इनको किसी चीज़ से आप टकराओगे तो ये साउंड प्रोड्यूस करते हैं। तो ये प्रॉपर्टीज हम टेंथ में पढ़ेंगे। अब इनकी जो उल्टी प्रॉपर्टीज हैं वो नॉन मेटल्स की हैं कि ये इलेक्ट्रॉन लेकर नेगेटिव आयंस बनाते हैं, ये हार्ड नहीं होते हैं, ये मेलिएबल नहीं होते हैं, ये डक्टाइल नहीं होते हैं। अब जैसे कि आयरन, कॉपर, गोल्ड, सिल्वर, ये मेटल्स हैं। फ्लोरीन, क्लोरीन जो गैसेज वगैरह हैं, इसमें तीनों ही चीज़ें आते हैं। वैसे नॉन मेटल्स सॉलिड भी हो सकते हैं, लिक्विड भी हो सकते हैं और गैसियस भी हो सकते हैं। अब एक और इम्पोर्टेंट, अगर आपसे ये पूछ ले कि लिक्विड कोई मेटल बताओ और नॉन मेटल बताओ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो एक ही मेटल ऐसा है जो रूम टेम्परेचर पर लिक्विड स्टेट में मिलेगा और वो है मरकरी। और एक ही ऐसा नॉन मेटल है जो आपको लिक्विड मिलेगा, वो है ब्रोमीन। तो एक मेटल एक नॉन मेटल, एक एक है। थोड़े बहुत हो सकते, जैसे मेटल हैं कुछ ऐसे हैं जो थोड़ा सा बढ़ाते ही, रूम टेम्परेचर कितना है 25 डिग्री सेल्सियस। अब जैसे सीजियम है, गैलियम है, तो ये अप टू 30 डिग्री सेल्सियस लिक्विड बन जाते हैं। लेकिन हम बात करें रूम टेम्परेचर की, तो स्ट्रिक्टली स्पीकिंग उसमें मरकरी की हम बात करते हैं। मेटलॉइड्स की जहाँ तक बात है, जैसे जर्मेनियम है, गैलियम है, इस टाइप के जो हैं, तो इनमें क्या होता है, दोनों की प्रॉपर्टीज होती हैं, मेटल्स की भी हैं और नॉन मेटल्स की भी हैं। नोबल गैसेज हैं, ये ऐसी हैं, एटीन्थ ग्रुप है, कौन कौन सी हैं, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. Radon क्या है, ये रेडियो एक्टिव है, मीन्स ये अपने आप रेडिएशन छोड़ता रहता है। तो ये जो है, जो हम याद करते थे, हीना, नीना और करीना का एक्सरे रंगीन, ये नोबल गैसेज हैं। Helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये नोबल गैसेज हैं। मीन्स ये मोनो एटॉमिक गैसेज हैं, ये रिएक्ट नहीं करती।
ये सारी गैसेज हैं, ये भी बात क्लियर है। मोनो एटॉमिक मीन्स ऐसा नहीं मिलेगा कि एच ई टू की फॉर्म में मिल जाए आपको, अकेला मिलेगा। मोनो मीन्स होता है वन। अनरिएक्टिव होती हैं, इनकी डिस्कवरी भी बहुत बाद में जाके हुई है। रामसे, रेले ये साइंटिस्ट थे, इन्होंने बाद में इनकी डिस्कवरी की है पीरियोडिक टेबल में। अच्छा, ये थे चार टाइप के क्या एलिमेंट्स जो हमने थोड़ी थोड़ी इनकी बात की। कंपाउंड की अगर हम बात करें तो कंपाउंड है मेनली दो टाइप के जो इस लेवल पर हम पढ़ रहे हैं, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक। जो कार्बन के कंपाउंड्स हैं और इसका साथी कौन है, हाइड्रोजन। कार्बन और हाइड्रोजन मीन्स हाइड्रोकार्बन्स, वो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं। और इसके अलावा जो बच गए एलिमेंट्स उनके कंपाउंड्स कैसे हैं, इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं। काफ़ी यहाँ पर भीड़ हो गई है, फिर से याद दिला रहा हूँ, मैटर टू, टू टाइप्स का था अपना, प्योर सब्सटेंसेस और मिक्सचर। प्योर सब्सटेंसेस एलिमेंट और compound, compound two types, organic inorganic, elements four type, metal, non metals, metalloids, noble gases. Mixture बचा हुआ है तो यहाँ लिख रहा हूँ दोस्तों, गौर फरमाएगा, मिक्सचर है दो टाइप का, एक है होमोजीनियस और एक है हिट्रोजीनियस। अब ये लिखे हुए तो हैं ही, मैंने नोट्स बता रखा आपको इस वीडियो में, नीचे जो ब्लैक पट्टी सी है इस पर लिखी हुई वेबसाइट, इस पर ये नोट्स आपको मिल जाएंगे, आप इनको वहां से निकाल सकते हैं। होमो, होमो वर्ड जहां भी आएगा साइंस में इसका मतलब होता है सेम, और हिट्रो का मतलब होता है डिफरेंट, यानी कि अलग-अलग। तो होमोजीनियस का मतलब है ऐसे मिक्सचर्स जिनकी यूनिफॉर्म कंपोजिशन होती है, एक जैसी होती है। जैसे साल्ट सॉल्यूशन, आपने वाटर लिया, उसमें सॉल्ट नमक मिला लिया, सॉल्यूशन बनाया। अगर आप शीशे का ग्लास है उसमें आपने सॉल्ट और वाटर मिला लिया, तो क्या आप मिलाने के बाद ये देख के बता सकते हैं नेकेड आई से कि इसमें साल्ट कहाँ है और वाटर कहाँ है? आप ये नहीं बता पाएंगे। क्यों? क्योंकि वो पूरी तरह से यूनिफॉर्मली एक दूसरे में मिक्स हो गए हैं। इनको बोला जाता है होमोजीनियस मिक्सचर। इसी तरह जैसे शुगर है, शुगर और वाटर आपने मिला दिया तो क्या हुआ, होमोजीनियस मिक्सचर है। अल्कोहल और वाटर, शराब है और पानी मिला दिया, मिलने के बाद दोनों को मिक्स कर दिया, फिर आप ये नहीं बता पाएंगे अलग से कि अल्कोहल कहाँ है, वाटर कहाँ है। तो ये क्या है, होमोजीनियस मिक्सचर है। मिक्सचर ऐसे होते हैं जिनमें डेफिनेट कंपोजिशन नहीं होती। जैसे सोल्ट सॉल्यूशन बनाना है तो अगर आपने एक गिलास में एक चम्मच सोल्ट डाला तो भी, भी वो एक मिक्सचर है।
और अगर आपने दो चम्मच सॉल्ट डाल दिए तो भी वो मिक्सचर है। जबकि कंपाउंड की बात क्या थी, एच टू ओ जिसका फार्मूला है वही कंपाउंड है, फिक्स्ड रेशियो है। यही कारण है कि ये बनने के बाद इनकी प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है। हाइड्रोजन की अलग प्रॉपर्टीज होती हैं, ऑक्सीजन की अलग होती हैं, लेकिन मिलकर ये बना तो इसकी अलग है। हाइड्रोजन की प्रॉपर्टी ये है कि ये बहुत ज़्यादा कंबस्टिबल गैस है, मीन्स विस्फोट के साथ जलती है। ऑक्सीजन की प्रॉपर्टी क्या है कि ये जलने में मदद करती है। देखो क्या क्या प्रॉपर्टीज इनकी, इन दोनों से मिलकर क्या बना, वाटर। वाटर की प्रॉपर्टी ये है कि वो ना जलती है ना जलने में मदद करती है, वो बुझाता है, यानी कि अलग बुझा देता है, उसका काम नहीं है जलाना। तो प्रॉपर्टी चेंज होगी इसकी। मिक्सचर में क्या होगा, प्रॉपर्टी चेंज नहीं होती। नमक को आपने पानी में मिलाया, इसके बाद नमक का टेस्ट उस वाटर में आएगा और वैसा ही टेस्ट आएगा जैसे उसका बाहर था। मीन्स एनी रेशो, किसी भी रेशो में कंबाइन होगा और उनकी जो इंडिविजुअल प्रॉपर्टीज हैं वो ख़त्म नहीं होती, वो एज इट इज रहती हैं। हिट्रोजीनियस की बात करें तो हिट्रोजीनियस क्या है, हिट्रो मीन्स होता है डिफरेंट, जिसमें डिफरेंट कंपोजिशन हो। मिक्सिंग की रेशियो तो एनी रेशियो रहेगी, लेकिन उसकी कंपोजिशन भी अलग-अलग दिखाई देगी। जैसे सैंड एंड वाटर, पानी है उसके अंदर आपने रेत मिला दिया तो उसमें मिलाने के बाद आप ये बता सकते हैं कि रेत कहाँ है, वो आपको दिखाई देगा अलग से। तो वो क्या है, डिफरेंट कंपोजिशन। या जैसे कि वाटर के अंदर आपने ऑयल मिला दिया, तेल मिला दिया, तो उस वाटर में आपको दिखाई देगा ऑयल कहाँ है, तो वो कैसा मिक्सचर है, वो हिट्रोजीनियस मिक्सचर है। तो ये चार्ट सा क्या पढ़ा हमने कि प्योर सब्सटेंसेस और मिक्सचर्स की टाइप। अब बहुत जल्दी जल्दी इस वीडियो में लास्ट में चलते चलते प्योर सब्सटेंसेस के बारे में दो चार बातें जान लेते हैं, और इस वीडियो के लास्ट में जान लेते हैं चलते चलते क्या कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्योर सब्सटेंसेस, क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स उनकी हैं, क्या क्या लक्षण उनके होते हैं। पहला है जो प्योर सब्सटेंसेस हैं ये कैसे होते हैं, they are homogeneous in nature. ये अभी हमने पढ़ लिया है। मीन्स यूनिफॉर्म कंपोजिशन होती है, उसको आप अलग-अलग यानी कि डिफरेंट पार्ट्स में डिफरेंट लेयर्स नहीं होती। दूसरी, definite set of properties, properties जितनी हैं जैसे फिजिकल प्रॉपर्टीज वगैरह हैं, इनकी डेफिनेट वैल्यूज होती हैं। नेक्स्ट की अगर हम बात करें जैसे कि बॉइलिंग पॉइंट है तो ये डेफिनेट होंगे, या जैसे मेल्टिंग पॉइंट है तो ये क्या होंगे, डेफिनेट होंगे, इस टाइप के, यानी कि डेफिनेट सेट ऑफ प्रॉपर्टीज इसकी होती हैं। और अगली अगर हम बात करें तो क्या है, इनकी जो कंपोजिशन है उसको आप फिजिकल मेथड से चेंज नहीं कर सकते।
composition cannot be changed by physical methods. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स से हैं, आपको याद रखने हैं। किसके हैं? प्योर सब्सटेंसेस की क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ये हम पढ़ चुके हैं। प्योर क्या होता है, जिसमें only one kind of atoms होते हैं या एलिमेंट्स होते हैं। हाँ, अलग-अलग टाइप के हैं तो फिर कंडीशन क्या है, प्योर सब्सटेंसेस वो भी होते हैं जिनमें more than one kind of particles हों, लेकिन फिर वो फिक्स्ड रेशो में रहने चाहिए। और आखिर में दोस्तों वही बात कि इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा इसको सर्कुलेट करें ताकि ये फ्री एजुकेशनल वीडियोस ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंचें। और ये बड़ा अच्छा मेथड है आपके तैयारी करने का, चाहे आप बोर्ड लेवल की है या एनटीएसई की आप तैयारी कर रहे हैं। इसमें एक चैप्टर लगभग एक घंटे में आपका कंप्लीट हो जाता है। प्रिंट निकालिए, पेज हाथ में रखिए, वीडियो सामने चलाइए, लगभग एक घंटे में आपका चैप्टर क्लियर है। इसके बाद सिंपली आप एमसीक्यू की प्रैक्टिस कर सकते हैं और अच्छी तैयारी कर सकते हैं।